हेलो फ्रेंज, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब, I hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक है, मैं बचीकूँ, फिर से एक नए वीडियो के साथ हजिर हो गई हूँ, आज है 18 सेप्टेंबर, और आज पता है तीन फेस्टिवल एक साथ है, एक तो है गनिश्यतूर्थी, दूसर आज बेंगॉली के घर में चूला नहीं जलेगा, कल रात का जो चावल था वो और उसके साथ बहुत धेर सारा खाना बनता है, आप लोगों में से जो बेंगॉली है, उनको पता ही है, रानना पूजा कैसे वो लोग सेलिबरेट करते हैं, तो मेरी तरफ से आप लोगों को इ अपने काम में यूज करती हूं, मैंने उन सब के चोटा सा पूजा किया है, सिर्फ फूल और मिठाई देके, और इसके बाद मैं आ गई हूं चाय बनाने के लिए, और देखो मेरे सार पे बन बना हुआ है, गमछे से, तो आज मैं इस ब्लॉग में हेयर ड्राइंग भी करने पतीला जूटा पड़ा हुआ था, तो इसको में पीछ मेंने कैमरे को थोड़ा से ओफ किया, इसको मैंने साफ किया, अभी लंच का टाइम गो चुका है, बटा भी लंच करेंगे नहीं, यहाँ पे आये हैं, आने के बाद से रूम को प्लीन किये, खुद नहाएं हैं, इसको साथ, बन बना हुआ है, आज है और बनाएं से बनाओंगे, और यह जो ब्लॉग है वहा ब्लॉग belumूग ही है, पहले मैं चाय चखा दूं उसका बात सकूंगे, है हैं और अभी चाय केलि एधर कहीं जाता और ऑठीका कसेयों नहीं जाता हैं तर्सक अदि univers पार शाय यंशन 01 आज भी वही हुआ पैर मेरा मेरा दोनों पैर बहुत जादा ही दर्फ कर रहा है बर आज आने के बाद यहां बैठने का मुझे टाइम नहीं मिला कि अर्टी बेर से उपर हो गया था एक बच के तीस मिनट एक बच के पैसालीस मिनट हो रहा था जब मैं रूम में बहुत पहु थो दम थक चुखी हो तो मुझे लगा कि थलो थोड़ा सा रिलाक्स करते हैं बैकते हैं चाय बना लेते हैं चाय पीएंगे वीडियो का काम करेंगे फिर लंच करेंगे और अज लंच में क्या ठाएंगे पता है आज तो मैंने घर पे फूजा किया बिश करमा पूजा मेरे कि कुछ उल्लेक्रोनिक्स है जो काम में यूस होता है तो बुर्यानी चाह दा है आज तो बीडियानी ठाल थे का दी है तो आज मैं वह बर्लियानी ही खाऊंगी घर का बना हुआ बड़ ऐसी वह भी 2 दिन-के बादी चावल चावल से मैंने वह बिर्यानी बनाया था इंधि कोटिंग वाला जो बासी भाद से मैंने बिर्याणी बनाए था सी मैं बिर्यानी ख्लोज देखो बहुत जादा है इतना मैं नहीं खा पाऊंगी दोपीश चिकन आलू पता नहीं है या नहीं जो है मैं खा लूंगी तो इसको मैं आप लोगो ने देखा ही मैंने इसको फिल से निकाला अब यह नॉर्मल होगा उसके बाद ही खाएंगे तो नॉर्मल होने में थोरा सा टाइम लगेगा इसको अभी रख देते हैं यहीं पे भूख नहीं लगा है ऐसा नहीं है भूख भी लगा है मुझे पर्त्य यह थोरा सा नॉर्मल होगा उसके बाद में इसको गैस पे चरहाओंगी करम होने के लिए और यह प्राइड राइज तो है नहीं के इसको गैस पे कि ठोड़न निम्भू डालके तो चलिए चाइस अबल चुकी है चलते हैं एक मतों लाना भूली गई एक मिनट में लीवान लेके आती हूं लिबॉन और मेरा हालत देखो जो खोपा जो बग बन मैंने बनाया था गमचा पीछे से उलट के बन के उपर आग गया दबल बन बन गया चलो बग बग कड़ेंगे तो उदर चाई सूख जाएगा मेरा और यहार ड्राइंग में तो जादा मैं कुछ कर सी हूँ नहीं पको दिन से यहार ड्राइंग तो आज यहार ड्राइंग करने का मन नहीं हुआ क्योंकि सारी में यहार ड्राइंग मैंने बहुत दिनों तक नहीं दिया और आप लोग में रिक्वेस्ट करते हो अच्छा भी लगता है चलो इतने बाल जहर रहे हैं ना बाल पुरा आधा हो चुका है अच्छा नहीं लगता है क्या करें कुछ कर भी नहीं सकते हैं अब ड़ी डॉक्टर के पास जाएंगे दिखाने के लिए तो वो बोलेंगे PCOD, PCOS और बहुत सारी यह सब टेस्ट करो उसकी वज़ेसे हो सतने बाल के जाएं तो पैसे की बरबादी ने करना है चलो स्टार्ट करते हैं एर ड्राइंग विट रियल साउंड आज पता है क्यों बाल फस रहे हैं तो जो मैं बोल रही थी बूल गई मुझे लंबे बाल बहुत ज्यादा पसंद है बट बाल जैसे लंबे होते हैं थोड़ा सा जहने लगते हैं तौरे पर कार देती हैं की बाल फदली हो जैएंग तो फिर लंबा रख attracted to क्या फाहिदा? और तो वह ज़्याद से लगेगा जैसे पुदू बेंगॉली में बोलते हैं टिक्टी की लेंज यह सब करते गरते धाई बज गया चाय तीन हूँ फिर तीन बज़े बुठेंगे लंज करने के लिए फिर चार बज़े निकलेंगे काम पर छुटी नहीं है सुवा से यह सब कर दें सुवा से काम भी किये फिर घर आके यह सब फिर ब्लॉगिंग अभी पैर में इतना दर्थ हो दर लगता है न कोई पैर दबा दे को मुझे राहत मिले अब यहां पर कोई है नहीं चार बन चुकी है चले जाते है किछन पर और पीचन यह पर पूरा बाल हो गया जब भी ट्यार ड्राई करती है बाल पुरा नीचे वाला फ्लोर जो है न फ्लोर तो उपाई कलर का टाइस है न तो जित्ते इसे भी बाल है, सब दिखते हैं, देखो, सब दिख रहा है, इतना बेजिवल है, तो मैं क्या करती हूँ, सब को पैरों से इकठ्था करके बाहर पेटेगी, मैं दिखाती हूँ आपको एक दोने के, देखो, इतना बाल निकला, सी, यह सिर्फ हेयर ट्राइं करके निकला, चलो, इसको एकदम विंदो से बाहर कर देते हैं, चलिए, आप पीछे में चले जाते हैं, चाई जो है, वो बहुत पहले उबल चुकी है, अब वो सूख जाएगी, उजय को मैं जब भी बंद करती हूँ, हमेशा नीचे से बंद करते हूँ, क्योंकि मुगे दर लगता है, नीचे से बंद करेंगे ना तो फिर गैस निकलने का जो डर में गया पार मेंसे बंद है, और अगर आप उपर से भी बंद करके छोड़ दोगे यार करनी से लीक हुआ तो फिर देखो चाय देखो मेरा अधा कप हो गया इतनी जल्दी मैंने ग्यास को कम कर दिया था नहीं कम करते तो गिर जाता उपर मेरा तो नहीं इसका मतलब कम था बट कि यह ब्राइंग ब्लॉग इतना लंबा बना लिए कि चाय सुख्या अधा हो गया कोई बात लिए अब यह चाय का जो बलतन है इसको पानी जे देखो है इसमें पैर में तर दर्ध है ना लग रहा है कब जाके रूम पर बैचे कब रूम पर जाए कब रूम पर जाए ऐसा लिए चलो ब्लॉग को यहीं पर फिनिश करते हैं क्योंकि आप घर पे जाके क्या करना है पूजा को मैंने कर लिया है देखना है चलिए आप लोग को लेके चलते हैं मैंने किस तरह से विश कर्मा पूजा किया है फुरस आप लोग को भी दिखा देते हैं चलिए अब रूम पर चलते हैं रूम पर रूम का फैन बंद है विकॉज यहां पर मैंने धुपकाटी जला था दो मिकर के हलका चला रही हूं और पूजा यह देखो सी बस इसी तरीके से मैंने किया आज बिशकर्मा पूजा पानी का बॉटल तो लाना ही भूल गी प्यास लगा है बहुत जोरो से नहाने के बाद पानी पीने के लिए मैं बोलती हूं ना मैं खुद भूल जाती हूं तो मैंने वीडियो के शुरू में आप लोगों ने देखा मैंने पानी पिया बट प्यास बहुत जोर से लगा है चलो है भगवान आउच पैर में इतना दर्द है मत पूछो चलो बैठने से थोड़ा राहत मिलेगा मु एडिट करके पब्लिश मुझे करना है चार बज़े से पहले निकलना है उसके पहले यह दोनों पब्लिश करेंगे और बस और क्या और पता नहीं करूंगी या नहीं I don't know गनेश पूजा करने का बहुत मन हो रहा है बहुत जादा मन हो रहा है मुझे टाइम नहीं मिलता है कि मैं घर पे रहती ना तो फिर आज दोपेर 12 बच के 35 मिनट से गनेश चतुर्ति का पूजा का जो मुझा का जो मुझा हो गया है अगर मैं घर्त में रहती तो फिर जरूर करती पता नहीं बहुत जादा मन हो रहा है गनेश कूजा करने का अगर करूंगी तो इसके उपर व व्लॉक भी बनाएंगे तो चलिए आज यहीं तक टाटा